Hey guys welcome back to my YouTube channel और आज का वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ face massage. तो आज मैं आपको सिर्फ पाँच मिनट में घर बैठे ही किस तरीके से आप face massage कर सकते हो, वो भी सिंपल इंग्रेडिएंट यूज़ करके। तो आप सिंपल कोकोनट ऑयल से ही अपनी face massage कर सकते हो। तो ये आप इवनिंग एंड नाइट में कर सकते हो और आपके फेस के ऊपर काफ़ी अच्छा ग्लो आएगा इस मसाज से। तो इस मसाज से आपके चेहरे के जो भी रिंकल के प्रॉब्लम है, इसे आपको काफ़ी छुटकारा मिलेगा। तो सबसे पहले हम यूज़ कर रहे हैं कोकोनट ऑयल। तो कोकोनट ऑयल इजीली हम सबके घर में अवेलेबल होता है। तो कोकोनट ऑयल जैसे हमारे बालों को स्मूथ बनाता है, मॉइस्चर लॉक करता है, वैसे हमारे फेस को भी ये काफ़ी अच्छे से मॉइस्चर करता है और हमारे स्किन के ऊपर जो डल डस्ट होती है इसे रिमूव करता है। तो ये सिंपल ऑयल आप पाँच मिनट के लिए भी मसाज करोगे तो भी आपके फेस के ऊपर काफ़ी अच्छा ग्लो आता है। तो तो यहाँ पे मैं आपको ऐसे इंग्रेडिएंट बताऊँगी कि जो आप काफ़ी इजीली अफोर्ड कर सकते हो और इजीली आप अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ वाला कोकोनट ऑयल लिया है, जो कि आप सभी अफोर्ड कर सकते हो और अपने फेस के ऊपर आप अप्लाई कर सकते हो और अच्छे से अच्छे आप स्किन के ऊपर ग्लो पा सकते हो। तो सबसे पहले आपको लेना है एक चम्मच कोकोनट ऑयल। तो आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, एक चम्मच हमारे फेस के लिए काफ़ी होता है। तो आप सिर्फ एक चम्मच इसमें कोकोनट ऑयल ऐड करना और कोकोनट ऑयल के साथ साथ आपको और इंग्रेडिएंट ऐड करने हैं। तो साथ ही साथ इसमें आपको ऐड करना है हल्दी यानी कि टर्मरिक। तो टर्मरिक आपको बहुत ही कम ऐड करनी है, नहीं तो आपका फेस काफ़ी ज़्यादा येलो हो जाएगा। तो आपको सिर्फ एक पिंच हल्दी ऐड करनी है। तो हल्दी हमारे फेस के ऊपर काफ़ी अच्छा वर्क करती है। अगर आपको पिंपल की प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली आप हल्दी यूज़ करना। और साथ ही साथ इसमें हम ऐड कर रहे हैं हनी। तो हनी काफ़ी अच्छा वर्क करता है हमारे फेस के ऊपर, हमारे फेस को मॉइस्चर करता है। और अब अगर आपको एक्ने पिंपल की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो ये डेफिनेटली आपके स्किन के ऊपर काफ़ी अच्छा वर्क करता है। तो आपको हनी हाफ टी स्पून हनी इसमें ऐड करना है। तो हाफ टी स्पून इनफ हो जाता है हमारे फेस के लिए। तो ये सारे इंग्रेडिएंट को आपको अच्छे से मिक्स करना है और देन इसे अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट आपके जैसे पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है तो उसके ऊपर भी काफ़ी अच्छा वर्क करती है। तो ये सारे इंग्रेडिएंट मिक्स करके आपको एटलीस्ट पाँच से दस मिनट तक फेस के ऊपर मसाज करना और ऐसे ही इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देना। तो ये आपके फेस के ऊपर काफ़ी अच्छा वर्क करता है और साथ ही साथ जैसे आप पार्लर में जाते हो और आप ग्लो पाते हो तो वही आपको घर बैठे सिंपल से ये तीनों इंग्रेडिएंट मिक्स करके भी आपको घर बैठे ही काफ़ी अच्छा आपका फेस क्लीन हो जाता है। आपके फेस के ऊपर जो भी गंदगी है, डल है, डस्ट है, तो ये सारी रिमूव हो जाती है। इंस्टेंट आपके पाँच मिनट अप्लाई करने के बाद ये रिमूव हो जाती है। तो आप इसे कॉटन के कपड़े से रिमूव करना तो काफ़ी अच्छा वर्क। तो ये आपके फेस के ऊपर किस तरीके से अप्लाई करना है।
तो सबसे पहले आपको जो हमने ऑयल बनाया है तो ये ऑयल आप अपने पूरे फेस के ऊपर अच्छे से अप्लाई करना। सिंपल वे में आप इसे अप्लाई कर सकते हो और बहुत ही ज़्यादा आप अपने फेस के ऊपर रफ ना करना। सिंपल हल्के हाथों से आपको इसे मसाज करनी है। साथ ही साथ आप इसे नेक के ऊपर भी अप्लाई करना बिकॉज़ हमारे नेक के ऊपर भी जैसे रिंकल की प्रॉब्लम होती है तो साथ आप स्टार्टिंग से ही अपने फेस का मसाज करना, ध्यान रखना तो आपको इन फ्यूचर ये सारी प्रॉब्लम से परेशानी नहीं होगी। तो सिंपल आप एक से दो मिनट तक आप अपने नेक के ऊपर मसाज करना, साथ ही साथ आप चीन साइड में भी अच्छे से मसाज करना। तो जहाँ जहाँ हमें wrinkles की प्रॉब्लम्स होती है, वो साइड पे आप अच्छे से मसाज करना। साथ ही साथ आप नोज़ के साइड में भी अच्छे से मसाज करना और फोरहेड में भी आप दो से पाँच मिनट तक मसाज करना। तो ऐसे इस तरीके से, जिस तरीके से मैं मसाज कर रही हूँ, सिंपल हाथों से आप अपने हाथों से ही आप मसाज कर सकते हो। और मसाज आपको ऊपर की साइड में कभी भी मसाज करनी है बिकॉज़ ये रिंकल को आने से रोकता है और काफ़ी अच्छे से ये मसाज आपके फेस के ऊपर वर्क करती है। तो इस तरीके के मसाज आप हफ्ते में दो से तीन बार करना, ऐसा आप अर्ली मॉर्निंग भी कर सकते हो या फिर आप सोने से पहले भी करोगे तो भी आपके फेस के ऊपर काफ़ी अच्छा ग्लो देता है ये। तो ये ऑयल अप्लाई करने के बाद, आप मसाज करने के बाद ये ऑयल को आप पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना फेस के ऊपर। तो आपके फेस के ऊपर काफ़ी अच्छे से जो डर्ट है ना वो इसे रिमूव कर देता है। देन आप नॉर्मली कॉटन से इसे रिमूव कर देना और साथ ही साथ जैसे कॉटन से रिमूव करने के बाद आप फेस वॉश कर लेना। तो आप बेसन का यूज़ कर सकते हो या फिर आप फेस वॉश यूज़ कर सकते हो ऑयल रिमूव करने के लिए। तो इसीलिए ऑयल पूरा रिमूव हो जाता है और आपके फेस के ऊपर जो भी डर्ट है वो साथ ही साथ रिमूव हो जाती है और आपका face massage करने के बाद काफ़ी अच्छा ग्लो करता है। तो इस तरीके से आप रूटीन बना लेना हफ्ते में दो से तीन बार मसाज करके, तो आपका फेस को आपको कहीं बाहर जाके पार्लर में जाके आपको बार बार फेशियल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। घर बैठे ही आप इजीली इस तरीके से मसाज करके आप घर बैठे ही काफ़ी अच्छा ग्लो पा सकते हो। तो ये तो फेस oil massage करने के बाद आपके फेस के ऊपर काफ़ी अच्छा आपको रिलैक्स फील मिलता है और आपका फेस काफ़ी रिलैक्स हो जाता है। तो गाइज़ आपको इस तरीके के वीडियो चाहिए होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, फिर वीडियो को लाइक करना और शेयर ज़रूर करना।